एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 148 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश यानी हिंदी दिया हुआ, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन मैं आपको बताऊँगा, <clears throat> उसके रूल पर चर्चा करूँगा। और ये जो है Friends, ये advanced learner's exercise है। एडवांस लर्नर्स का मतलब होता है जो आपने पीछे 10-15 एक्सरसाइजेज बनाए हैं उसी का रिवीजन होता है, और उसमें प्रैक्टिकल वर्ड्स होते हैं जो हम लोग बोलचाल वगैरह में बोलते हैं तो वो होते हैं। इसलिए कई लोगों को ये लगता है कि टफ होता है, टफ नहीं होता, बस थोड़े प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। यदि आपको इसमें ज़्यादा गलतियाँ हो तो पीछे के 10-15 एक्सरसाइजेज को ज़रूर बना ले, वैसे एक दो शुरू के भी होते हैं। चलिए तो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहला आपका है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, अभी ऊपर आई बटन में आपको लिंक नज़र आ रहा होगा Exercise 147 का, तो उसे जा कर के आप लोग देख लें। और इससे यह भी हो गया कि Exercise 1 से लेकर ऑल 147 एक्सरसाइज तक के वीडियोज़ मैंने बना दिए हैं, उनका भी एक साथ यदि आप लिंक देखना चाहें तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सारे मिल जाएंगे। दो हैं इसमें, एक में एक Playlist में 1 से लेकर 100 तक है और दूसरे में 101 से लेकर लास्ट तक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा Playlist में आपको जो है वो बहुत सारे अदर बुक्स जो भी हैं, जैसे लूसेंट जूनियर इंग्लिश ग्रामर है, current Oxford Junior English Grammar है, Oxford Junior English Translation है, Oxford Current English Grammar है, तो ये सब के भी लिंक्स आपको नीचे उसमें मिल जाएंगे। <clears throat> यही नहीं, ये जो है ये टेंस से रिलेटेड है, तो टेंस के वीडियोज़ यदि आप एकदम शुरू से लेकर के एकदम जीरो से हीरो लेवल तक देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको ऊपर नज़र आ जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ टेंस को मैंने एकदम स्टार्टिंग से बतलाया Explanation वीडियोज़। चलिए तो अब शुरू करते हैं। आप उस दिन कहाँ जा रहे थे, है ना, ये Past continuous है और कहाँ, कौन, वेयर, वाट वाला है। ऐसे सेंटेंस में डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद वाज या वेयर, उसके बाद जो है आपको सब्जेक्ट, उसके बाद जो है वर्ब का चौथा रूप I N G, और उसके बाद जो कुछ बचे उसको रख देंगे। तो इसलिए हो गया where were you going that day, उस दिन का that day. क्या आप पढ़ने नहीं जा रहे थे, were you not going to study. वैसे आप बोलचाल में ज़्यादा प्रयोग में होता है, इसलिए आपके बुक में दिया भी रहता है, वर और नॉट को वरंट पढ़ेंगे ना, weren't you going to study. अगला है वह जानता है कि वह नहीं आ रही थी, he knows that she wasn't coming, या वही फिर आप अलग अलग लिख लीजिए, she was not coming. आगे बढ़ेंगे। अगला है कुछ लड़के घर में खेल रहे थे परंतु कुछ लड़के पढ़ रहे थे, some boys were playing in the house, है ना, कुछ लड़के घर में खेल रहे थे तो some boys were playing in the house but some were studying, है ना। इसमें अब दोबारा सम बॉयज़ लगाना कोई ज़रूरी नहीं है, वो अपने आप यहाँ से रिलेटेड है इसलिए नहीं लगेगा।
आप और लगाना भी हो तो ब्रैकेट में आप बॉयज़ लिख दीजिए तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। आप वह काम करने कब आ जा रहे थे, when were you going to do that work. और एक चीज़ और, एक है करना और एक है जाना, दो दो वर्ब वाले ही हैं, पीछे एक्सरसाइज में भी थे। हिंदी में जो बाद में रहता है उसको इंग्लिश में हम पहले रखते हैं, यानी गोइंग पहले हो गया और करना का जो है डू वो बाद में हो गया। तो इसलिए हो गया इसका कि आप वह काम आ, करने कब जा रहे थे, तो one when were you going to do that work. तुमने क्या करना चाहा, अब ये सिंपल पास्ट आ गया, ये एडवांस लर्नर्स मिसलेनियस वैसे ही होते हैं। आ ए ई जिसके अंत में रहे वो सिंपल पास्ट होता है। तो what did you want to do, है यहाँ पर भी चाहना और करना, चाहना बाद में है तो इसलिए पहले यहाँ वांट आ गया। क्या आप उस लड़के को जानते थे, वही है ताथा ती थी या या ये ये सिंपल पास्ट टेंस के पहचान होते हैं, इसलिए हो जाएगा did you know that boy. अगला, और सिंपल पास्ट टेंस को है ना पास्ट इंडिफिनिट भी बोलते हैं। मैंने उसे एक बार देखा था, आई सॉ हिम वंस, है ना, देखा था उसमें भी है। वैसे इसमें एक और भी हो सकता है, हैड सीन भी हो सकता है, आई सॉ हिम, है ना, तो उसकी जगह I had seen him once, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन इसका प्रयोग बिना ऑलरेडी एवर नेवर या एक तरफ सिंपल पास्ट ना हो तो नहीं करना चाहिए, वो अच्छा नहीं माना जाता है। बोलचाल में बेशक हम यूज़ कर लें। आगे है राम का भाई दो वर्षों से क्या कर रहा है। देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, था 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 वाला था, लेकिन अब है है आ गया है ना, मिसलेनियस है। अब इसी में बहुत सारे लोग गड़बड़ी कर देते हैं। तो what has है ना, देखिए कर रहा रही रहता तो इजे मार के साथ I N G रहता, लेकिन यहाँ क्या है दो वर्षों से लग गया। जब भी कुछ दो महीने से, दो दिन से, या कोई भी सोमवार से, मंगलवार से, जनवरी से, फरवरी से लग जाए तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस हो जाएगा, इसलिए हैज़ बीन have been हो जाएगा। What has Ram's brother been doing for two years. तुमने सुबह से क्यों कुछ नहीं किया, ये तुम और ने है ना, ये जो है ये इसमें मिसप्रिंट है, तुमने जो है वो एक साथ हो जाएगा। मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, करेक्शन करवा दूंगा। तो क्या हो जाएगा, तुमने सुबह से क्यों कुछ नहीं किया है, वाई हैवंट यू या फिर वाई हैव यू और तब not done anything since morning. वैसे एक चीज़ और भी हो सकता है, वाई हैव यू है ना और done nothing, not plus anything जो है वो नथिंग हो जाता है। तो आप इस तरह से जो है वाई हैव यू नॉट है ना, why have you done nothing है ना, यह भी हो सकता है। What have you done nothing यह भी हो सकता है, और सिंस मॉर्निंग। अब कहेंगे सर इसमें बीन कहाँ लगा, तो ये जो है ये आ ए ई है, है ना, या है ये है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट होता है। आ, उसने क्या करना चाहा है, ये भी वही है, व्हाट हैज़ ही वांटेड. अब ये जो है उसने क्या करना चाहा, व्हाट हैज़ शी वांटेड भी हो सकता है, क्लियर नहीं है कि उसने किसने।
राम अपने भाइयों के साथ दिल्ली का कल दिल्ली जा रहा है। Ram is going to Delhi with his brothers, है ना। राम अपने भाइयों के साथ कल, तो एक और मिस्टेक हो गया। Ram is going to Delhi with his brothers tomorrow, है ना। यहाँ पर टुमारो जो है वो छूट गया है, तो इसको आप लोग, इसका भी मैं करेक्शन करवा दूंगा, जिससे कि आपको, लेकिन खैर मैंने बता दिया आपको। बहुत सारे लोग कहते रहते कि सर बहुत गलतियाँ हो जाती है, गलतियाँ हो जाती है प्रिंटिंग का होता है। मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं टीचर हूँ। पहले मैं मैं भले ही लिखा कुछ भी हो बताऊँगा मैं सही, है ना। चलिए आगे है, क्या रीता दिल्ली नहीं जाना चाहती? चाह, चा, चाहती का मतलब है अपने आप है हो जाता है ना। तो यहाँ पर ता है, ते है, ती है, ये है छुपा हुआ है, इससे सेंस क्लियर है। और ऐसा जब रहता है तो ये ता है, ते है किस में आ जाता है? सिंपल प्रेजेंट टेंस में आ जाता है, इसलिए हो जाएगा I know that you haven't done anything, I know that, है ना। और फिर यहाँ कुछ नहीं किया, ये प्रेजेंट परफेक्ट है, चूँकि या है, ये है, ई है, है ना। अगला है, अगर वह काम वह काम कर रहा था तो उसने मुझसे क्यों नहीं कहा? If he was doing work, या आप इसकी जगह आप लिख सकते हैं इफ़ ही वाज वर्किंग, है ना, working, why didn't he tell me, है ना, why didn't he tell me, तो यह जो है तो उसने मुझसे क्यों नहीं कहा, ठीक है। आगे है, बादल आकाश में क्या कर रहा है, है ना, बादल आकाश में है तो फिर ये कोई आदमी बादल नाम नहीं हो सकता। What is the cloud doing in the sky, है ना, रहा है, रही है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, या इसी का दूसरा नाम प्रेजेंट प्रोग्रेसिव, या इसी का फिर नाम, है ना, प्रेजेंट इम्परफेक्ट भी होता है। <coughs> सॉरी, लोग अपनी हिम्मत हार रहे थे जब उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। People were losing their courage, है ना, लूजिंग, इसको लूजिंग पढ़ेंगे, when they had no other alternative. कोई किसी की मदद नहीं कर रहा था, no one was helping anyone, है ना। वैसे नो बडी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्या आपके पास कुछ नहीं होगा, फ्यूचर आ गया है ना, विल यू हैव नथिंग, या फिर इसका यह भी हो सकता है कि विल यू नॉट, है ना, हैव एनीथिंग। तो आप सबको पता है, कई वीडियोज़ में मैं बता चुका हूँ, है ना, कि नॉट प्लस एनीथिंग जो है वो नथिंग हो जाता है, तो ऐसे भी लिख सकते हैं आप लोग। आगे है, आप टहल रहे थे और अपना समय बर्बाद कर रहे थे, you are working and wasting your times, है ना, रहा था, रही थी, प्रेजेंट Past continuous. क्या आप शिक्षित नहीं थी, अब ये नॉर्मल वाला आ गया, वाज वाज वेयर वाला जो मैंने कहा ही था। <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी एक बार फिर से।
मैंने शुरू में ही कहा था कि कुछ नॉर्मल सेंटेंसेज भी is am are was were भी आ जाते हैं। क्या आप शिक्षित नहीं थे? वरंट यू एजुकेटेड? परंतु आप तो बहुत स्कूल जाया करती थी, अब है ना, कोई खाया करता था जाया करता था तो यूज टू हो जाता है, but you use to go to school. तुम एक बड़े नेता बनोगे, you will be a great leader. आप कहाँ जाने वाले हैं? देखिए ये जो है वाला है को है, इज एम आर के साथ टू प्लस वी वन लगता है। Where are you to go. अगला है आप अपने बच्चों को पढ़ाना क्यों नहीं चाहते, है ना, वाई चाहते हैं वही चाहते हैं, तो why don't you want to teach your children या why do you not want to teach your children. क्या राम की गायें दूध नहीं देती? Do the cows of Ram not give milk. वे दूध देती हैं, दे गिव मिल्क, लेकिन मैं दूध नहीं पीता, बट I don't या I do not drink milk. और अगला है क्या आप गरीबों की मदद करना चाहते थे? ता था ती था, है ना, ते थे, तो ये सिंपल पास्ट हो गया। Did you want to help the poor. आप कब परीक्षा देने वाले हैं? When are you to appear at the examination. परीक्षा देना की English appear at the examination. तो Friends इस प्रकार से यहाँ पर ये समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही। और क्वेश्चन में कन्फ्यूज़न हो तो आप क्वेश्चन को किसी तरह से टाइप कर दें ताकि मैं रिप्लाई तुरंत दे सकूँ। ऐसे फिर बुक निकालो, एक्सरसाइज देखो तो थोड़ा सा टाइम लगता है। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।